Hello everyone, welcome to Catch upon English, तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो कोई आपको बुला रहा है, someone is calling you, someone is calling you मैं अभी व्यस्थ हूँ, I am busy now, I am busy now यह मेरे उपर निर्भर करता है, it's up to me, it's up to me मुझे पता था कि यह दिन आएगा, I knew this day would come, I knew this day would come अब किसी तरह मामला सुल्जाओ, now settle the matter somehow, now settle the matter somehow बात को और आगे मत बढ़ाओ, don't stretch the matter further, don't stretch the matter further उसे खुद पर शर्म आनी चाहिए, she should be ashamed of herself, she should be ashamed of herself उन्होंने बहुत पढ़ाई की लेकिन सब व्यक्त हो गया, he studied a lot but all in vain मुझे आपको सब कुछ समझाने की जरूरत नहीं है जो हो रहा है, होने दो फ्रेंट्स कभी-कभी ऐसा होता है कि हम किसी worst situation से गुजर रहे होते हैं तो इस situation में हम लोग कभी तो ऐसा कहते हैं कि चलो यार छोड़ो जो हो रहा है होने दो तो इसके लिए हम एक English में phrase का यूज़ करते हैं जो है आप अकारन ही तनाव में रहते हैं आपके काम में कोई त्रुटी नहीं है मेरी दुश्मनों को सबक सिखाने की जरूरत है मेरी कसम खाओ के तुम जल ही वापस आओगे मृत्यू का कोई समय नहीं होता तो फिर इस sentence के लिए भी English में एक phrase का use होता है जो है death keeps no calendar आपने जो कुछ कहा था वह सही है उस पर चोरी का आरोप है she is accused of theft she is accused of theft शक की कोई गुझाईश नहीं है there is no room for doubt there is no room for doubt so friends if you found the video helpful don't forget to like, share and subscribe and thanks for watching